बिरजू, तू तो शादी के बाद बिल्कुल ही मुरझा गया है। पहले कितना हंसमुख था, हंसना मुस्कुराना, सारे घर में तेरे से ही रौनक लगी रहती थी। मगर जब से तेरी शादी हुई और तेरी ज़िंदगी में सुधा आई है तब से, मैं सही कह रही हूँ ना गायत्री बहन? पड़ोस की घर आई दया बहन ने एक बार फिर से सुधा पर ताना कसते हुए कहा। दरअसल दो साल हो गए थे बिरजू से सुधा की शादी को, मगर अब तक घर में किसी नन्हे मुन्ने की किलकारी नहीं गूंजी थी। बस बहाने से पड़ोस में रहने वाली दया बहन गायत्री देवी के साथ सुधा को बातें सुनाने से कभी नहीं चूकती थी। वहीं सुधा अक्सर भीगी आंखें पोंछकर बड़ों के सम्मान को चुप रह जाती थी और आज भी वही सब हो रहा था। बिरजू के फैक्ट्री जाने के बाद दया बहन आई और सुधा पर ताने कसने लगी। अब गायत्री देवी बेटे पर दोष तो देने से रही तो वो भी दया बहन की बातों में हाँ में हाँ मिलाते रहती। तभी सुधा की छोटी ननद गीता स्कूल से घर में घुसी और दया आंटी को हमेशा की तरह आज फिर से वही बातें दोहरा कहते सुनकर बोली, माफ़ करना आंटी, मगर यदि आपको अपने घर में कोई काम नहीं होता तो यहाँ आकर ये बेफिजूल की बातें मत किया कीजिए। गीता की बात सुनकर गायत्री देवी गुस्से से बोली, गीता ये क्या बदतमीजी है, भरोसे कोई ऐसे बात करता है? माफ़ी मांगो। अभी मम्मी मैं आंटी से माफ़ी ज़रूर मांगूंगी, मगर पहले आंटी और आपको भाभी से माफ़ी मांगनी चाहिए। क्यों, क्या गलत कह दिया दया बहन ने? ये एक फूल भी नहीं दे सकी हमारे परिवार को। शादी के साल भर में ही बच्चे की किलकारियाँ गूंजने लगती है और यहाँ दो साल से ऊपर हो गए हैं। मुंह बनाकर गायत्री देवी बोली, मम्मी सच कहते हैं, औरतें ही औरत की दुश्मन होती है, वरना दुनिया की कोई भी शक्ति नहीं जो एक औरत को हरा सके। मम्मी यदि कल आपकी बेटी यानी मेरे साथ मेरे ससुराल में ऐसा हुआ हो तो क्या आपको अच्छा लगेगा? नहीं ना, आप कैसे भूल सकती हो, भाभी भी एक बेटी है। क्या गुजरती होगी आंटी के तानों से उन पर। और कौन कहता है भाभी माँ नहीं बन सकती, एक दिन जरूर उनकी गोद भरेगी। अरे रहने दे, बंजर जमीनों पर कभी पेड़ों की आशा दिन में सपने की देखने जैसी बात होती है। माफ़ करना आंटी, ये दकियानुसी सोच आपकी होगी। मेरी भाभी तो माँ कब की बन चुकी है। हाँ मैं सच कह रही हूँ, मैं उनकी छोटी ननद ज़रूर हूँ, मगर ये जब से यहाँ आई तब से मेरी माँ बनकर मेरी परवरिश कर रही हैं। एक छोटी ननद भी तो बेटी होती है ना, है ना भाभी माँ? कहकर गीता दौड़ते हुए सुधा के गले लग गई। सुधा के सीने से लगी गीता से सुधा को सचमुच मातृत्व के सच्चे सुख का एहसास हो रहा था। वह भीगी हुई पलकें पोंछ गीता को चूम रही थी, तो वहीं गायत्री देवी के साथ साथ दया बहन का सिर शर्मिंदगी से झुका हुआ था। आशा करती हूँ कि आपको कहानी पसंद आई होगी। कहानी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस कहानी के बारे में आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.